दोस्तों स्वागत है आपके मेरे चैनल jai hanuman में। दोस्तों जय श्री राम। और दोस्तों जैसे कि आपने पढ़ा कि श्री राम से लड़ने पहुंच गए थे hanuman, तो दोस्तों काफी लोग इस बात को जानते भी होंगे कि आखिर पूरी कहानी क्या थी, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस बात को नहीं जानते होंगे, तो उनको मैं पूरी ये राम कथा आज पूरी वीडियो में सुनाऊंगा। तो दोस्तों पूरी वीडियो एंड तक देखना, बहुत ही अच्छी राम कथा है दोस्तों। इस कहानी को सुनकर आपके अंदर और भी ज्यादा भक्ति बढ़ जाएगी hanuman जी के लिए। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपसे इस कहानी को सुनाने से पहले, इस कथा को सुनाने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि इस वीडियो कम से कम 500 like तो बनते हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरी कथा सुनिए, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना दोस्तों। और दोस्तों चैनल पर नया तो चैनल को Subscribe अभी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह की वीडियोस लाते रहता हूँ। तो दोस्तों आइए इस पूरी राम कथा को सुनते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ था कि hanuman जी खुद श्री राम जी से लड़ने के लिए तैयार हो गए थे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये बात हर कोई जानता है कि hanuman जी श्री राम भक्त हैं और राम जी hanuman जी के हृदय में बसते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक बार क्या हुआ, एक बार सुमेरु पर्वत पर सभी संतों की सभा का आयोजन हुआ। केवर्त देश के राजा सुकंद भी उस सभा में सभी संतों का आशीर्वाद लेने जा रहे थे। तभी उन्हें रास्ते में उन्हें देवर्षि नारद मिले। राजा सुकेंत ने उन्हें प्रणाम किया। इस पर नारद जी ने उन्हें आशीर्वाद देकर यात्रा का प्रयोजन पूछा। राजा सुगंध ने उन्हें बताया कि संत सभा के आयोजन की बात बताई। इस पर नारद मुनि ने कहा कि संतों की सभा में जरूर जाना चाहिए। ऐसा कहकर सुगंध को जाने का आदेश दिया। सुगंध जैसे ही सभा में जाने के लिए प्रस्थान करने लगे, तभी नारद जी ने उन्हें आवाज दी और कहा कि देखो, आप संतों की सभा में जा तो रहे हो, वहां पे सभी संतों को प्रणाम करना, मगर वहां पे संत जो विश्वामित्र जी हैं उन्हें आप प्रणाम मत करना। ये बात सुनकर राजा सुगंध बोले कि ऐसा क्यों, ये तो बहुत ही गलत बात है। तब नारद जी ने कहा कि आप विश्वामित्र को मतलब प्रणाम ना करें, क्योंकि वो भी आप संत हुए हैं, इससे पहले वो भी राजा ही थे आपकी तरह, इसलिए आप उन्हें प्रणाम मत करना। तो ये बात सुनकर राजा सुगंध बोले चलो जैसा आपने कहा वैसे ही करूंगा। बस फिर क्या था, उन्होंने सभी संतों को प्रणाम करा, मगर संत विश्वामित्र को प्रणाम नहीं करा। जब संतों की सभा समाप्त हुई तब विश्वामित्र जी श्री राम के महल पहुंचे और उन्होंने राम जी से कहा कि हे राम, मेरा बहुत बड़ा अपमान हुआ है। तब राम जी बोलते हैं कि गुरुजी, आपका अपमान करने वाला कौन हो गया? जिसने भी आपका अपमान करा है उसको मैं मतलब जीवित नहीं छोड़ूंगा, उसका मैं वध कर दूंगा कल।
ये मैं आपको वचन देता हूं। बस फिर क्या था, जब ये बात राजा सुकंत को पता चली तब वो बहुत ही चिंतित हो गए, बहुत परेशान हो गए और घबराए घबराए से हुए नारद मुनि जी को ढूंढने लगे। तभी वो एक जगह मतलब रोने लगे। तब नारद मुनि जी वहां पे आ पहुंचते हैं। जब वो नारद मुनि जी पूछते हैं कि क्या हुआ, तो वो सारी कहानी बताते हैं कि नारद जी, जैसे कि आपने बताया था कि सबको प्रणाम करना सभी संतों को, लेकिन विश्वामित्र जी को नहीं करना, मैंने ऐसे ही करा। और अब विश्वामित्र जी ने राम जी से कहकर जब बताया सारी कहानी, तो राम जी अब मेरा वध करने के लिए चल दिए हैं। फिर क्या था, इस पर नारद जी ने उन्हें माता अंजनी की शरण में जाने की सलाह दी। यह भी कहा कि अगर उन्होंने तुम्हें वचन दे दिया बचाने का तो तुम जरूर बच जाओगे, लेकिन यह भी कहा कि वे किसी को यह नहीं बताएंगे कि नारद जी ने ये उन्हें सलाह दी है। फिर क्या था, राजा सुकंत के रोने की आवाज सुनकर माता अंजनी बाहर पहुंची। तब उन्होंने कहा कि माता मुझे बचा लें, अन्यथा विश्वामित्र जी मुझे मार डालेंगे। इस पर माता अंजनी ने सुकंत को उसके प्राण बचाने का वचन दे दिया। उन्होंने कहा कि तुम शरण में हो, तुम्हें कोई नहीं मार सकता। इसके बाद राजा सुकंत को विश्राम करने के लिए कहा। शाम ढले जब hanuman जी माता अंजनी के पास पहुंचे तो उन्होंने सारी बात बताई, लेकिन सुकंत को बुलाने से पहले पवनसुत से सौगंध लेने को कहा। तब श्री hanuman जी ने कहा कि वे श्री राम की सौगंध लेकर कहते हैं कि राजा सुकंत को कुछ नहीं होने देंगे। जो भी उन्हें मतलब मारने के लिए कह रहा है वो उससे लड़ने को तैयार हो गया। मतलब उन्होंने उसे वचन दे दिया अपनी माँ को कि मतलब कोई भी कुछ भी राजा सुकंत का कुछ भी नहीं कर पाएगा। फिर क्या था, hanuman जी ने पूछा कि तुम्हें मारना आखिर चाहता कौन है? तब सुकंत ने बताया कि श्री राम उन्हें मार डालेंगे। इतना ही सुनते माता अंजनी हैरान रह गई। उन्होंने कहा कि तुमने तो विश्वामित्र जी का नाम लिया था। तब राजा ने कहा कि नहीं, वे तो मरवा डालना चाहते हैं, लेकिन मारेंगे तो राम ही। hanuman जी ने राजा सुकंत को उनकी राजधानी में छोड़ दिया और श्री राम के दरबार पहुंच गए। वहां पहुंचकर उन्होंने राम जी से पूछा कि हे प्रभु, आप कहाँ जा रहे हैं? तब श्री राम ने सारी कहानी बताई कि ऐसे ऐसे वो मतलब राजा सुकंत का वध करने के लिए जा रहे हैं। तब hanuman जी ने उन्हें रोका, बोला प्रभु आप उनका वध मत करिए, क्योंकि मैं अपनी माँ को वचन दे चुका हूँ और कि मैं राजा सुकंत को कुछ भी नहीं होने दूंगा। तब श्री राम जी ने उनसे कहा कि ठीक है, तुम अपना वचन निभाओ, मैं अपना वचन निभाता हूँ। hanuman जी राजा सुकंत को लेकर पर्वत पहुंच गए और राम का नाम का कीर्तन करने लगे। उधर राम जी राजा सुकंत को मारने के लिए उनकी राजधानी पहुंच गए, लेकिन वे नहीं मिले। वे उन्हें ढूंढते हुए पर्वत पर पहुंचे। वहां hanuman राम मंत्र का जाप कर रहे थे। राम जी को देखते हुए सुकंत डर गए। उन्होंने कहा कि अब तो राम जी उसे मार ही डालेंगे। वे बार बार hanuman जी से पूछते कि बच जाएंगे कि नहीं हम। तब उन्होंने कहा कि राम मंत्र का जाप करते रहो और निश्चित रहो, भगवान नाम पर पूरा भरोसा रखो। लेकिन वे काफी डर हुए थे। तो hanuman जी ने सुकंत को राम नाम मंत्र के घेरे में बिठा दिया। इसके बाद राम नाम जपने लगे।
राम जी ने राजा सुकंत को देखकर जब बाण चलाना शुरू किया तो वह राम नाम के मंत्र के आगे विफल हो जाते। राम जी हताश हो गए कि आखिर करें क्या। ये दृश्य देखकर श्री लक्ष्मण जी को लगा कि Hanuman जी भगवान राम को परेशान कर रहे हैं, तो उन्होंने लक्ष्मण जी ने सीधे बाण Hanuman जी के हृदय पर चला दिया। जैसे ही बाण Hanuman जी के हृदय पर लगा, उधर राम जी मूर्छित होकर गिर पड़े। ये देखकर लक्ष्मण जी के होश उड़ गए। वो आखिर चौंक गए कि मैंने बाण तो चलाया Hanuman जी के ऊपर, अब मूर्छित होकर गिर पड़े राम जी, आखिर ऐसा क्यों? Hanuman जी के हृदय से खून बहना शुरू हो रहा था। तब बाद में पता चलता है लक्ष्मण जी को कि आखिर Hanuman जी के हृदय में राम ही तो बसे हैं। तो जब उन्होंने Hanuman जी के हृदय पर तीर चलाया तो आखिर घायल तो राम जी को ही होना था। फिर क्या था, राम जी जैसे ही होश में आए वह Hanuman जी की ओर दौड़े। उन्होंने देखा कि उनकी छाती से रक्त बह रहा है। वे Hanuman जी का दर्द देख नहीं पा रहे थे। वे बार बार उनकी छाती पर हाथ रखते और आंखें बंद कर लेते। पवन सुत को जैसी होश आया तो उन्होंने देखा कि राम जी आंखें बंद करके Hanuman जी की छाती पर बार बार हाथ रखते हैं, फिर Hanuman जी के सिर पर हाथ फेरते हैं। तब पवन सुत ने सुकंत को पीछे से निकाला और उसे अपनी गोद में बिठा लिया। तभी राम ने फिर से Hanuman जी की माथे पर हाथ फेरा, लेकिन इस बार वहां पवन सुत की जगह राजा सुकंत थे। राम जी मुस्कुराए जी बोल उठे कि नाथ, अब तो आपने इनके सिर पर हाथ रख दिया है, अब तो सब कुछ अब आपके हाथ में है, इसकी मृत्यु भी और जीवन भी, आप ही सुकंत के जीवन की रक्षा करें। राम जी ने Hanuman जी से कहा, तो श्री राम ने कहा कि जिसे तुमने अपनी गोद में बिठा लिया हो, आखिर उसके सिर पर तो मुझे अपना हाथ रखना ही पड़ेगा, लेकिन जो मैंने वचन दिया अपने गुरु जी को, आखिर उसका क्या। तभी Hanuman जी को विश्वामित्र जी आते हुए दिखाई देते हैं। तब Hanuman जी कहते हैं कि तुमने उस टाइम तो प्रणाम नहीं करा गुरु जी को, लेकिन अब आप प्रणाम कर लो जाके विश्वामित्र जी को और उनसे अपनी इस बात की माफी मांग लो। तब राजा सुकंत एकदम दौड़ दौड़ जाते हैं विश्वामित्र जी के बाद और उनको प्रणाम करते हैं, उनसे माफी मांगते हैं। तब विश्वामित्र जी बोलते हैं कि भाई मैं तो एक संत हूँ, मेरा काम किसी को दंड देना नहीं है, किसी की गलती को सुधारने का है। तुमने गलती करी, अब इसको तुमने सुधार लिया, मैं तुम्हें माफ करता हूं बस। लेकिन वो पूछते हैं आखिर राजा सुकंत से कि आखिर तुम्हें ऐसी बात किसने सलाह दी थी जो तुमने मुझे प्रणाम नहीं करा। तब राजा सुकंत बताते हैं कि नारद जी ने मुझे ये सलाह दी थी। तभी नारद जी वहां प्रकट हो जाते हैं। तब उनसे कहते हैं विश्वामित्र कि तुमने ऐसी सलाह क्यों दी नारद? तो नारद जी कहते हैं कि मुझसे बहुत से लोग पूछते हैं कि एक बात बताओ नारद जी कि आखिर श्री राम में श्री राम बड़े हैं या उनका नाम बड़ा है। तो मैंने इसलिए ये लीला रची थी जिसको सबको पता चल जाए कि श्री राम से श्री राम का नाम बड़ा।
तो दोस्तों ये थी कहानी, पूरी राम कथा थी दोस्तों। तो बताइए दोस्तों आपको कैसी लगी। तो दोस्तों ये पूरी कथा सुन के अगर आपके अंदर भी बहुत ज़्यादा Hanuman जी के लिए और राम जी के लिए भक्ति बढ़ गई हो तो जल्दी जाकर comment में जय श्री राम jai hanuman लिख दीजिए। और बस दोस्तों ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल से मेरे जुड़े रहिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा like करना, शेयर करना। तो ठीक है दोस्तों, जय श्री राम।